नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
हेमंत सोरेन को Jharkhand हाईकोर्ट से मिली बेल, जेल से आए बाहर। रांची के बड़गाई अंचल की 8.86 एकड़ जमीन से जुड़े मामले में Jharkhand हाई कोर्ट ने शुक्रवार को राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को बड़ी राहत दी है। मामले में जस्टिस आर मुखोपाध्याय की अदालत ने हेमंत सोरेन को जमानत दे दी है। हाई कोर्ट ने हेमंत सोरेन को पचास पचास हजार के दो निजी मुचलके पर जमानत देने का निर्देश दिया। इसके अलावा अदालत ने जमानत की कोई अन्य शर्त नहीं लगाई। कोर्ट के आदेश के बाद देर शाम हेमंत करीब एक सौ उनचास दिन पाँच महीने बाद जेल से बाहर आए हैं। जेल गेट पर समर्थकों और उनके परिजनों ने उनका जोरदार स्वागत किया। इससे पहले सभी पक्षों की दलीलें सुनने के बाद तेरह जून को कोर्ट ने फैसला सुरक्षित रख लिया था। बता दें, जस्टिस मुखोपाध्याय ने जमानत प्रदान करते हुए कहा है कि ईडी ने हेमंत सोरेन पर जमीन पर कब्जा करने का जो आरोप लगाया है उसे वह साबित नहीं कर सकी है। उक्त भूखंड पर हेमंत सोरेन के कब्जे से संबंधित एक भी दस्तावेज ईडी अभी तक पेश नहीं कर सकी है। ईडी ने इस मामले में जिन लोगों के बयान लिए हैं उससे भी साबित नहीं हो पा रहा है कि वह जमीन हेमंत सोरेन से जुड़ी है। Jharkhand में अब 200 यूनिट बिजली फ्री। मुख्यमंत्री चंपई सोरेन की अध्यक्षता में शुक्रवार को हुई राज्य मंत्री परिषद की बैठक में 40 प्रस्तावों को स्वीकृति दी गई है। इसमें राज्य के 41 लाख से अधिक घरेलू बिजली उपभोक्ताओं को प्रति माह 200 यूनिट बिजली मुफ्त देने का निर्णय लिया गया। पूर्व में घरेलू उपभोक्ताओं को 125 यूनिट बिजली प्रति माह मुफ्त दी जाती थी। कैबिनेट के निर्णय की जानकारी देते हुए मंत्रिमंडल समन्वय विभाग की प्रधान सचिव वंदना दादेल ने बताया है कि मुख्यमंत्री अबुआ स्वास्थ्य योजना के तहत अब राज्य के तैंतीस लाख चौवालीस हजार से अधिक परिवारों को पंद्रह लाख रुपए की स्वास्थ्य बीमा का भी लाभ दिया जाएगा। पहले यह राशि पाँच लाख रुपए थी। बता दें कि राज्य सरकार की यह योजना केंद्र की आयुष्मान योजना से अलग है। मुख्यमंत्री अबुआ स्वास्थ्य योजना के लिए अलग से कार्ड भी दिया जाएगा। हेमंत सोरेन की रिहाई पर सीएम चंपाई का रिएक्शन। मुख्यमंत्री चंपाई सोरेन ने शुक्रवार को पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को जमानत देने संबंधी आदेश को सत्य की जीत बताया है। उन्होंने कहा है कि सत्य परेशान हो सकता है, पराजित नहीं। उन्होंने पूर्व मुख्यमंत्री के साथ एक तस्वीर भी पोस्ट की है जिसमें सत्यमेव जयते लिखा है। कैबिनेट की बैठक के बाद मीडिया से बातचीत में उन्होंने कहा है कि वे शुरू से कहते आ रहे थे कि जमीन के जिस मुकदमे को लेकर हेमंत बाबू पर आरोप लगाया गया उसके बही खाते में उनका नाम तक नहीं है। उन्हें पूरा भरोसा था कि न्यायालय से हेमंत बाबू को न्याय मिलेगा। चंपाई सोरेन ने कहा कि 2019 में हेमंत सोरेन के नेतृत्व में गठबंधन ने चुनाव लड़ा और जनादेश प्राप्त किया। हेमंत सोरेन पार्टी के कार्यकारी अध्यक्ष हैं। जेल में उनके रहने पर भी और बाहर आने के बाद गठबंधन और अधिक मजबूत होगा। नेतृत्व परिवर्तन से जुड़े सवाल पर मुख्यमंत्री चंपाई सोरेन ने कहा है कि यह गठबंधन का विषय है, सबसे बड़ा संगठन होता है।
हुल दिवस समारोह की तैयारी को लेकर साहेबगंज डीसी की बैठक। साहेबगंज डीसी हेमंत सती ने हुल दिवस समारोह की तैयारियों को लेकर शुक्रवार को समाहरणालय अधिकारियों के साथ बैठक की। कार्यक्रम में मुख्यमंत्री चंपाई सोरेन बतौर मुख्य अतिथि शिरकत होंगे। वह इस दिन कई योजनाओं का शिलान्यास और उद्घाटन भी करेंगे। डीसी ने अधिकारियों से तैयारियों के बारे में जानकारी ली और कहा है कि बरसात के मौसम को देखते हुए पंडाल वाटरप्रूफ होना चाहिए। शिलान्यास व उद्घाटन वाली योजनाओं से संबंधित सभी आवश्यक कार्रवाई सुनिश्चित करने को कहा है। बता दें, बरहेट के भोगनाडीह स्थित सिद्धू कानू पार्क की साफ सफाई कराने का भी निर्देश दिया है। बैठक में एसपी कुमार गौरव, डीडीसी सतीश चंद्रा भी उपस्थित थे। जेएसएससी में 510 पदों पर नियुक्ति, 31 अगस्त तक ऑनलाइन आवेदन। स्वास्थ्य विभाग में क्षेत्रीय कार्यकर्ताओं के 510 पदों पर नियुक्ति होगी। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग इसे लेकर Jharkhand क्षेत्रीय कार्यकर्ता नियुक्ति प्रतियोगिता परीक्षा 2024 का आयोजन करेगा। स्वास्थ्य विभाग की अनुशंसा मिलने के बाद आयोग ने शुक्रवार को इसका विज्ञापन भी जारी कर दिया है। आयोग द्वारा जारी कार्यक्रम के तहत इस परीक्षा में शामिल होने के लिए 1 अगस्त से 31 अगस्त तक ऑनलाइन आवेदन भरे जाएंगे। वहीं 2 सितंबर तक परीक्षा शुल्क का भुगतान तथा फोटो एवं हस्ताक्षर अपलोड होगा। बता दें, आवेदन पत्र के प्रिंट आउट डाउनलोड करने के लिए 4 सितंबर तक लिंक खुला रहेगा। वहीं 6 से 8 सितंबर तक ऑनलाइन आवेदन में संशोधन के लिए लिंक उपलब्ध कराया जाएगा। स्वास्थ्य कार्यकर्ता के पदों पर अठारह हजार से लेकर छप्पन हजार नौ सौ रुपये वेतनमान लेवल वन में नियुक्ति होगी। नियुक्ति के लिए आवश्यक योग्यता आवेदन की अंतिम तिथि तक दसवीं या मैट्रिक उत्तीर्ण होना अनिवार्य है। हेमंत सोरेन की जमानत को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती देगी ईडी। पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को हाई कोर्ट से मिली जमानत से ईडी विचलित नहीं है। ईडी के आधिकारिक सूत्रों का कहना है कि वे बहुत जल्द ही हाई कोर्ट के इस आदेश को सर्वोच्च न्यायालय में चुनौती देंगे। ईडी ने पुख्ता सबूत के आधार पर हेमंत सोरेन को गिरफ्तार कर जेल भेजा था। अनुसंधान में कहीं कोई चूक नहीं हुई है। जब सबूत व दस्तावेज हेमंत सोरेन को दोषी ठहराने के लिए पर्याप्त है, पीएमएलए कोर्ट में भी ट्रायल के दौरान ईडी पूरी मजबूती से सबूतों के साथ खड़ी रहेगी। बता दें, बरियातू की जिस 8.86 एकड़ जमीन को कब्जा करने के मामले में ईडी ने हेमंत सोरेन को गिरफ्तार किया था, उससे संबंधित सबूत भी ईडी की चार्जशीट में संलग्न है। ईडी सर्वोच्च न्यायालय को सभी तथ्यों से अवगत कराते हुए हेमंत के जमानत आदेश को रद्द कराने का आग्रह करेगी। राष्ट्रीय पुरस्कार के लिए शिक्षक कर सकेंगे नामांकन। केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय ने शिक्षकों को इस वर्ष मिलने वाले राष्ट्रीय पुरस्कार के लिए पोर्टल खोल दिया है। आवश्यक अर्हता रखने वाले शिक्षक 15 जुलाई तक national award to teacher dot education dot G O V dot in portal पर ऑनलाइन नामांकन कर सकेंगे। राष्ट्रीय पुरस्कार के लिए शिक्षकों के नामांकन से लेकर शॉर्ट लिस्ट करने एवं अंतिम रूप से चयन की प्रक्रिया ऑनलाइन पूरी होगी। इस विभिन्न प्रक्रियाओं के लिए समय सीमा तय कर दी गई है। शिक्षकों के ऑनलाइन नामांकन के बाद जिला तथा प्रमंडल स्तरीय कमेटी 16 जुलाई से 25 जुलाई तक शिक्षकों को शॉर्टलिस्ट कर अपनी अनुशंसा स्कूली शिक्षा एवं स्वच्छता विभाग के सचिव की अध्यक्षता में गठित राज्य स्तरीय कमेटी को भेजेगी।
वहीं राज्य स्तरीय कमेटी 26 जुलाई से 4 अगस्त तक बैठक कर तीन शिक्षकों का चयन कर अपने अनुशंसा नेशनल जूरी को भेजेगी। नेशनल जूरी 7 से 12 अगस्त को अनुशंसित शिक्षकों से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से इंटरेक्शन करेगी तथा इनका प्रेजेंटेशन देखेगी। पंद्रह लाख तक मुफ्त इलाज कराएगी Jharkhand सरकार। मुख्यमंत्री चंपाई सोरेन के निर्देश पर आयुष्मान कार्ड से वंचित मरीजों के इलाज के लिए शुरू होने वाली नई योजना का नाम अबुआ स्वास्थ्य योजना होगा। मुख्यमंत्री के निर्देश पर स्वास्थ्य विभाग इस योजना का प्रस्ताव को तैयार करने में जुट गया है। इस योजना की जिम्मेदारी Jharkhand आरोग्य सोसाइटी को दे दी गई है। इस नई योजना के तहत आयुष्मान कार्ड से वंचित मरीजों का पंद्रह लाख रुपए तक का मुफ्त इलाज चिन्हित अस्पतालों में होगा। मिली जानकारी के अनुसार यह योजना आयुष्मान भारत योजना तथा मुख्यमंत्री गंभीर बीमारी चिकित्सा सहायता योजना के साथ साथ चलेगी। हालांकि मुख्यमंत्री गंभीर बीमारी चिकित्सा योजना में चिन्हित इक्कीस बीमारियों को भी इस नई योजना में सम्मिलित किया जाएगा। दुष्कर्म के आरोपी शिक्षक का शव पहुंचा घर, गांव में तनाव। गिरिडीह के भेलवा घाटी थाना क्षेत्र की हरियाडीह पंचायत के कुशवर गांव निवासी सहायक अध्यापक अर्जुन कुमार यादव अड़तीस वर्षीय का शव शुक्रवार की तड़के गांव लाया गया, जहां अर्जुन की मौत गुरुवार को जेल में तबीयत बिगड़ने के बाद इलाज के दौरान हो गई थी। सुबह तीन बजे मृतक का शव गांव पहुंचते ही परिजनों का रो रो कर बुरा हाल हो गया है। इधर अर्जुन की मौत के बाद कुशवर गांव के ही दो पक्षों में तनाव की स्थिति उत्पन्न हो गई है। गांव के लोगों के साथ साथ आसपास के गांव सैकड़ों लोग मौके पर जमा हो गए। मामले की गंभीरता को देखते हुए भेलवा घाटी थाना, देवरी थाना व गुनियाथर ओपी के पुलिस पदाधिकारी कुशवर गांव पहुंचे। तनाव को देखते हुए पुलिस पदाधिकारी गांव में कैंप कर रहे हैं। पूरे Jharkhand में एक जुलाई तक भारी बारिश का अलर्ट। भारत मौसम विज्ञान विभाग के रांची स्थित मौसम केंद्र ने बताया है कि 29 जून को Jharkhand के पश्चिमी तथा उससे सटे मध्य भागों में कहीं-कहीं भारी वर्षा होने की संभावना है। वहीं 30 जून और 1 जुलाई को भी Jharkhand के कई इलाकों में कहीं-कहीं भारी बारिश होने की संभावना है। मौसम विभाग ने इस संबंध में येलो अलर्ट भी जारी कर दिया है। बता दें, रांची के बिरसा मुंडा एयरपोर्ट के पास स्थित मौसम केंद्र के प्रमुख अभिषेक आनंद ने बताया है कि शनिवार को गढ़वा, पलामू, चतरा, कोडरमा, हजारीबाग, रामगढ़, रांची, लोहरदगा और लातेहार में कहीं-कहीं भारी वर्षा हो सकती है। वहीं 30 जून को गढ़वा, पलामू, लातेहार, चतरा, हजारीबाग और कोडरमा जिले में कुछ जगहों पर भारी वर्षा होने के आसार हैं। Jharkhand कैबिनेट में 38 प्रस्तावों को मंजूरी। Jharkhand सरकार की कैबिनेट मीटिंग शुक्रवार 28 जून को रांची के प्रोजेक्ट भवन में हुई। इस बैठक में कई अहम प्रस्तावों पर मुहर लगी है। बता दें, इसमें घरेलू उपभोक्ताओं को 200 यूनिट तक की मुफ्त बिजली मिलेगी। वहीं मुख्यमंत्री अस्पताल संचालन योजना की शुरुआत होगी। इसमें सदर अस्पताल को 75 लाख रुपए और अनुमंडल अस्पताल को 50 लाख रुपए, रेफरल अस्पताल को 10 लाख, प्राथमिक उपचार केंद्र को 5 लाख और स्वास्थ्य केंद्र को 2 लाख रुपए सालाना दिए जाएंगे। वहीं छठे वेतनमान पा रहे राज्य कर्मियों को बढ़ा हुआ महंगाई भत्ता भी दिया जाएगा। वहीं मुख्यमंत्री अबुआ स्वास्थ्य योजना की शुरुआत की जाएगी, जिसमें राज्य के नागरिकों का 15 लाख तक का बीमा किया जाएगा।
वहीं देवघर में अंतर्राज्यीय बस अड्डे के निर्माण किया जाएगा, जिसके लिए 60 करोड़ रुपए की स्वीकृति दी गई है। वहीं हजारीबाग सेंट्रल जेल में हाई सिक्योरिटी सेल का निर्माण किया जाएगा, इसके लिए संतानवे करोड़ रुपए की स्वीकृति दी गई है। वहीं रांची शहर में फोर लेन एलिवेटेड रोड के लिए 403 करोड़ रुपए की राशि को स्वीकृति दी गई है। हजारीबाग के ओएसिस स्कूल के principal arrest. Hazaribagh NEET paper leak मामले में सीबीआई ने शुक्रवार को बड़ी कार्रवाई की है। हजारीबाग के ओएसिस स्कूल के प्रिंसिपल डॉक्टर एहसान उल हक और वाइस प्रिंसिपल इम्तियाज आलम को सीबीआई की टीम ने गिरफ्तार कर लिया है। पिछले दिनों सीबीआई के अधिकारियों ने हिरासत में लेकर प्रिंसिपल से चरही गेस्ट हाउस में पूछताछ की थी। बारह अधिकारियों की टीम हजारीबाग पहुँची थी और जाँच के बाद प्रिंसिपल को कस्टडी में ले लिया था। बता दें, चार मई 2024 को बिहार के पटना के रामकृष्ण नगर थाना क्षेत्र के खेमनीचक स्थित लर्न एवं प्ले स्कूल समेत अन्य स्थानों पर छापेमारी की गई थी। मुख्यमंत्री ग्राम गाड़ी योजना के लाभुकों का बनेगा स्मार्ट कार्ड। मुख्यमंत्री चंपाई सोरेन ने रांची के मोराबादी मैदान में ग्राम गाड़ी योजना की शुरुआत की थी। इसके तहत ग्रामीण चलने वाली बसों को सरकार की तरफ से सब्सिडी मिलेगी। अब खबर आ रही है कि इस योजना का मुफ्त लाभ उठाने के लिए तय लाभुकों का स्मार्ट कार्ड भी बनेगा। इसके लिए योजना प्राधिकार समिति ने सैद्धांतिक सहमति दे दी है। अब राज्य परिवहन विभाग प्रस्ताव को अंतिम रूप से देकर कैबिनेट की मंजूरी के लिए भेजेगा। मंजूरी के बाद स्मार्ट कार्ड बनाकर विभाग लाभुकों को देगा। विभाग का उद्देश्य है कि मुख्यमंत्री ग्राम गाड़ी योजना के तहत वाहनों पर यात्रा के दौरान लाभुकों को कोई परेशानी नहीं हो। परिवहन विभाग के अनुसार योजना के तहत छात्र छात्राओं, Jharkhand आंदोलनकारी, दिव्यांग, साठ वर्ष या उससे ज़्यादा उम्र के बुजुर्गों को लाभ मिलेगा। विभाग के अनुसार ऐसे लाभुकों की पूरे राज्य में अनुमानित संख्या 80 से बयासी लाख होगी। निजी अस्पताल की करतूत प्रसूता को बनाया बंधक। Jharkhand हाईकोर्ट ने बिल जमा नहीं करने पर जेनेटिक अस्पताल प्रबंधन द्वारा एक महिला को नवजात से अलग कर बंधक बनाने के मामले पर शुक्रवार को स्वतः संज्ञान लिया है। जस्टिस आर मुखोपाध्याय व जस्टिस दीपक रोशन की अदालत ने संज्ञान लेते हुए स्वास्थ्य सचिव को मामले की जांच कर रिपोर्ट पेश करने का निर्देश दिया है। अदालत ने रांची के सिविल सर्जन को अस्पताल के निबंधन की जांच करने का भी निर्देश दिया है। मामले की अगली सुनवाई 18 जुलाई को होगी। बता दें, शुक्रवार को रिम्स से जुड़ी मामले की सुनवाई के दौरान अदालत को मीडिया रिपोर्ट का हवाला देते हुए बताया गया है कि जेनेटिक अस्पताल ने मरीज के साथ अमानवीय व्यवहार किया है। रनिया के बनवा वीरा नावाटोली निवासी सुनीता कुमारी को 28 मई को प्रसव पीड़ा होने पर खूंटी अस्पताल में लाया गया था। सूचना आयोग सदस्यों के लिए मांगा जाएगा विज्ञापन। सूचना आयोग के सदस्यों के लिए पूर्व में जारी विज्ञापन को रद्द कर दिया गया है। सरकार द्वारा अब नए सिरे से विज्ञापन मांगा जाएगा। यह फैसला राज्य सरकार द्वारा किया गया है। सूत्रों के मुताबिक सरकार के निर्णय के बाद कार्मिक विभाग अब इसकी अधिसूचना करने की तैयारी में है। बता दें कि जनवरी 2020 में हेमंत सोरेन के नेतृत्व वाली सरकार के कार्मिक प्रशासनिक सुधार और राजभाषा विभाग ने मुख्य सूचना आयुक्त और सूचना आयुक्त के रिक्त पदों पर नियुक्ति का विज्ञापन निकाला था।
आवेदन मांगने के साढ़े चार सालों में भी नियुक्ति का काम आगे नहीं बढ़ा। इसके साथ ही सूचना आयोग के सदस्यों के लिए चयन समिति का भी गठन हो गया है। चयन समिति के अध्यक्ष cm champai Soren होंगे। वहीं सदस्यों में नेता प्रतिपक्ष और झामुमो विधायक दीपक बिरुआ को शामिल किया गया है। दीपक बिरुआ के नाम को लेकर मुख्यमंत्री ने सहमति दे दी है। सीजीएल अभ्यर्थियों की मांग, अगस्त में ली जाए परीक्षा। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग सीजीएल परीक्षा के अभ्यर्थियों ने सरकार से अगस्त माह में ही परीक्षा लेकर सितंबर तक रिजल्ट और नियुक्ति देने की मांग की है। अभ्यर्थी जीत कुमार, रतन लाल मंडल और गौतम कुमार ने कहा है कि सरकार ने अगस्त में परीक्षा लेने की बात कही है, आयोग परीक्षा की तिथि जल्द घोषित करे। उन्होंने कहा, जेएसएससी के कैलेंडर के अनुसार सीजीएल परीक्षा का रिजल्ट अक्टूबर के अंतिम सप्ताह में आएगा और चुनाव आयोग के अनुसार विधानसभा चुनाव भी अक्टूबर अंतिम सप्ताह में है। इसका मतलब छात्रों को फिर से लॉलीपॉप दे दिया गया है। अभ्यर्थियों ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर मुख्यमंत्री चंपई सोरेन को टैग करते हुए लिखा, आपने सितंबर में सारी प्रक्रिया पूरी कराने को बोला है, फिर जेएसएससी रिजल्ट को अक्टूबर अंतिम सप्ताह तक क्यों खींच कर ले जा रहे हैं? ऐसा नहीं कि फिर चुनाव चक्र में परीक्षा और नियुक्ति प्रभावित हो जाए। अभ्यर्थियों ने कहा है कि सरकार और नौकरशाही के चक्कर में Jharkhand के युवाओं के भविष्य के साथ लगातार खिलवाड़ हो रहा है। धन्यवाद।